हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल competition adda पर। आज जो टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो है ब्लड सर्कुलेशन टेस्ट के, ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम के लिए जो mock test जैसा कि हमने पहले वाले वीडियोस में बोला था वो हम आपके लिए आज लेकर आए हैं। इस वीडियो को अटेम्प्ट करने से पहले आप थ्योरी पार्ट ज़रूर पढ़ें और इसी तरह से आगे भी हम आपके लिए पहले थ्योरी और फिर उसी टॉपिक का mock test आपके लिए लेकर आते रहेंगे। हमारे वीडियोस आपको अच्छे लगे तो इन्हें लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर आप करें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। पहला क्वेश्चन है, सोडियम पंप का कार्य कहाँ पर होता है? सोडियम पंप जो है वो आपके हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने में कार्य करता है और इसका यूज़ हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए लिया जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेसमेकर का कार्य होता है। पेसमेकर जैसा मैंने आपको थियरी पार्ट में पढ़ाया था, पेसमेकर का कार्य धड़कन को नियंत्रित करना होता है और ये कहाँ स्थित होता है? दायां आलिंद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोनरी धमनी बाईपास सर्जरी में जो रक्तवाहिका ग्राफ्ट हेतु, ग्राफ्ट हेतु प्रयोग में लाई जाती है वह होती है। यानी जब हार्ट अटैक के लिए बाईपास सर्जरी की जाती है तो वो कौन सी रक्तवाहिका है जो कोरोनरी धमनी के स्थान पर लगाई जाती है? पहली है पाँव से ली गई शिरा, अग्रहस्त से ली गई धमनी या फिर वक्ष स्थल से ली गई धमनी। तो इन तीनों धमनियों में से, इन तीनों रक्त वाहिकाओं में से कोई भी एक उपयोग में ली जा सकती है हार्ट अटैक में बाईपास सर्जरी के लिए। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई भी एक उपयोग में ली जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशियों में किस अम्ल के एकत्रित होने से थकावट महसूस होती है? बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर हो जाएगा लैक्टिक एसिड, यानी लैक्टिक अम्ल जब जमा हो जाएगा तो थकान महसूस होगी। नेक्स्ट है, कोलेस्ट्रॉल का सामान्य स्तर संबंधित होता है। कोलेस्ट्रॉल का मतलब वसा। वसा अगर बढ़ेगा तो आपके धमनियां जो हैं वो कठोर हो जाएगी। तो कोलेस्ट्रॉल के सामान्य स्तर से ज़्यादा होने के कारण धमनियाँ जो हो सकती है वो कठोर हो सकती है। निम्न में परिसंचरण तंत्र का कार्य नहीं है। देखेंगे परिसंचरण तंत्र के कार्य हमने जैसे थियरी पार्ट में देखे थे, क्या-क्या कार्य परिसंचरण तंत्र के होते हैं। ऑक्सीजन को अंगों तक पहुंचाना, पचित भोजन को अंगों तक पहुंचाना, हार्मोन्स को संबंधित अंगों तक पहुंचाना, ये तीनों ही काम परिसंचरण तंत्र करता है। तो इनमें से कोई भी ऐसा कार्य नहीं है जो परिसंचरण तंत्र नहीं करता, इस वजह से यहाँ पर आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, यानी यह सारे ही कार्य परिसंचरण तंत्र करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय बना होता है। ये तो पहली या दूसरी तीसरी लाइन आपको मिल जाएगी, हृदय किसका बना होता है, और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मीसोडर्म का बना होता है, हृदय मीसोडर्म का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त के संचरण का सही क्रम है। ये थियरी पार्ट में अगर आपने डायग्राम बड़े अच्छे से समझा है परिसंचरण तंत्र का, तो आप इस क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हैं और ऐसे क्वेश्चन आपके कभी भी गलत नहीं होंगे। तो रक्त जो आता है फेफड़ों से पल्मोनरी शिरा में, फिर बायां आलिंद में, फिर बायां निलय में और महाधमनी से होता हुआ अंगों तक पहुंच जाता है, यानी पहला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही क्रम को दर्शा रहा है, तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन जो दे रखा है पल्मोनरी धमनी, बायां आलिंद, बायां निलय, फिर महाशिरा में नहीं आता है, तो बाकी जो ऑप्शंस हैं वो गलत हैं, पहला ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हीमोग्लोबिन के बारे में कुछ कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन जो दे रखा है, रक्त में ऑक्सीजन का संचार करता है, बिल्कुल सही है। यह लोहयुक्त यौगिक है, बिल्कुल सही है। यह कुछ रोगों के प्रति प्रतिरक्षा प्रदान करता है, ये काम हीमोग्लोबिन नहीं करता है। चौथा जो ऑप्शन है, यह रक्त को लाल रंग प्रदान करता है। तो पहला, दूसरा और चौथा, ये चारों, ये तीनों कथन आपके सही हैं, तो आपका आंसर जो यहाँ पर राइट हो जाएगा द, एक, दो और चार आपके कथन सही हैं। ल्यूकेमिया एक रक्त कैंसर है जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है, यानी किसकी असाधारण बढ़ोतरी होती है ल्यूकेमिया में? तो ल्यूकेमिया आप जानते हैं ल्यूकोसाइट, और ल्यूकोसाइट जो नाम होता है श्वेत रक्त कणिकाओं का। हृदय कब आराम करता है? तो ये तो सोचने की बात ही नहीं है, हृदय कभी भी आराम नहीं करता है, क्योंकि अगर हृदय आराम करेगा तो व्यक्ति की मृत्यु ही हो जाएगी, तो हृदय कभी आराम नहीं करता है।
एक व्यक्ति दुर्घटना में घायल हो गया है, उसके रक्त की जांच के लिए समय नहीं है, उसे निम्न में से कौन सा खून चढ़ाया जाएगा? यानी मैंने आपको बताया था सर्वदाता जो होता है ओ नेगेटिव होता है, यानी ओ आर एच माइनस का जो रक्त है वो इस व्यक्ति को बिना किसी जांच के चढ़ाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति जिसका रक्त समूह ए माइनस है सड़क दुर्घटना में गंभीर रूप से घायल हो जाता है तथा चिकित्सक रक्ताधान की सलाह देते हैं, उसके संबंधियों को रक्तदान हेतु कहा जाता है जिनके रक्त समूह निम्न प्रकार हैं। पत्नी का रक्त समूह है ए पॉजिटिव, भाई का रक्त समूह है ओ पॉजिटिव, पुत्र का रक्त समूह है ओ नेगेटिव और पुत्री का है ए बी नेगेटिव। तो मैंने आपको जैसा बताया था, कभी भी पॉजिटिव का रक्त नेगेटिव को नहीं दिया जा सकता। पत्नी का ए पॉजिटिव है तो ए नेगेटिव को ये नहीं दे पाएगी, तो पॉजिटिव का रक्त नेगेटिव को नहीं दे सकते हैं। भाई भी पॉजिटिव है तो ये भी नेगेटिव को रक्त नहीं दे पाएगा। ओ माइनस तो सर्वदाता है, ये रक्त दे सकता है ए माइनस को, और पुत्री जो है ए बी नेगेटिव है, ए बी सर्वाग्राही है न कि सर्वदाता, तो ए बी नहीं देगा, ओ पॉजिटिव नहीं देगा, ए पॉजिटिव नहीं देगा। केवल जो रक्त यहाँ पर दे सकता है वो पुत्र है, क्योंकि पुत्र का रक्त समूह ओ नेगेटिव है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का थक्का बनने में फाइब्रिनोजन को फाइब्रिन के परिवर्तन में भाग लेने वाला एंजाइम है, यानी फाइब्रिनोजन किससे क्रिया करके फाइब्रिन बनाता है? आंसर आपका हो जाएगा थ्रोम्बिन। ये भी हमने पूरा रक्त का थक्का बनने की प्रक्रिया थियरी पार्ट में पढ़ी थी, वहाँ आप लोग देख सकते देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, संक्रय उपार्जित असंक्राम्यता किसके उत्पादन का परिणाम है? असंक्राम्यता, यहाँ असंक्राम्यता से मतलब है आपके प्रतिरक्षियों का निर्माण, और प्रतिरक्षी कहा जाता है एंटीबॉडी को। तो यहाँ पर जो आपका आंसर होगा ये एंटीबॉडी के उत्पादन का परिणाम है। असंक्राम्यता यानी संक्रमण से जो आपको बचाए, और संक्रमण से जो आपको बचाते हैं वो एंटीबॉडीज ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिरक्षा का सर्वाधिक संबंध है। प्रतिरक्षा का सर्वाधिक संबंध जो होता है, एंटीबॉडी जो निर्माण करती है वो आपके है लिम्फोसाइट्स। प्रतिरक्षा प्रतिरक्षा का सर्वाधिक संबंध लिम्फोसाइट से होता है। ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा ए ऑप्शन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर एच कारक संबंधित है, यानी आर एच कारक निम्न में से कहाँ पर पाए जाते हैं? तो आर एच कारक मैंने आपको पढ़ाया था, लाल रक्त कणिकाओं में आर एच कारक पाए जाते हैं। आरबीसी में जो है आर एच कारक पाए जाते हैं, लैंडस्टीनर और वीनर ने इनकी खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिस रोग होता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार ये बहुत सारे एग्जामों में पूछा भी जा चुका है और ये ही एक लाइन ऐसी है जो इसके बारे में पूछी जाती है ज़्यादातर। तो मैंने आपको जब ये रोग पढ़ाया था तब बताया था कि जब आर एच पॉजिटिव पुरुष का विवाह आर एच नेगेटिव स्त्री से हो जाए तो एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटेलिस की समस्या उत्पन्न होती है। यानी ऑप्शन यहाँ पर जो है तीसरा ऑप्शन राइट हो जाएगा, आर एच पॉजिटिव पति हो और आर एच नेगेटिव पत्नी हो। रक्तहीनता की कमी का कारण है, रक्तहीनता का मतलब एनीमिया, और एनीमिया हम सब जानते हैं आयरन की कमी से होता है। सामान्य व्यक्ति की नब्ज की गति प्रति मिनट होती है, यानी धड़कन जो होती है वो प्रति मिनट 70 से 80 बार धड़कता है प्रति मिनट। तो ऑप्शन आपका पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ईसीजी किसके रोग का पता लगाने के लिए की जाती है? तो ईसीजी आप सबको पता होना चाहिए, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी हृदय के रोग के पता लगाने के लिए की जाती है, ईईजी मस्तिष्क के लिए की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रुधिर संचरण कभी भी किसी भी स्थिति में नहीं करना चाहिए? यानी ऐसा कौन सा ट्रांसफ्यूजन है जो आप लोग नहीं करेंगे कभी भी? पहला ऑप्शन है बी ग्रुप से ए बी ग्रुप को। ए बी सर्वग्राही है तो ये किसी से भी रक्त ले सकता है, तो पहला तो हम कर सकते हैं रक्ताधान। दूसरा है बी ग्रुप से ए ग्रुप को, तो ये भी मैंने आपको बड़ी ही अच्छी तरीके से समझाया था पिछले वीडियो में कि रक्ताधान देखने के लिए दाता का एंटीजन और ग्राही का एंटीबॉडी देखा जाता है। ए का ए के साथ नहीं आना चाहिए, बी को बी के साथ नहीं आना चाहिए। तो आप कभी भी बी ग्रुप से ए ग्रुप को रक्त नहीं चढ़ाओगे, क्योंकि यहाँ पर एंटीजन बी और एंटीबॉडी स्मॉल बी साथ में आ जाएंगे। तीसरा रक्ताधान किया जा सकता है और चौथा भी किया जा सकता है। आंसर यहाँ हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो।
अगला प्रश्न है, मनुष्यों में लौह एकत्र करने का मुख्य अंग है। लौह जो कहाँ पाया जाएगा? लौह यानी आयरन जो होता है वो आरबीसी के हीमोग्लोबिन में पाया जाता है। इस वजह से हीमोग्लोबिन का संग्रहण कहाँ पर होता है? आपके प्लीहा में होता है। तो आयरन का भी संग्रहण जो होगा वो प्लीहा में हो जाएगा, यानी फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय और फेफड़ों की आवाज़ सुनने के लिए डॉक्टर किस यंत्र का उपयोग करते हैं? ये तो आपको पता होना चाहिए, स्टेथोस्कोप का उपयोग लिया जाता है हृदय और फेफड़ों की आवाज़ सुनने के लिए। बाकी तीनों यंत्रों के बारे में भी आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए। स्ट्रोबोस्कोप आवर्तित गति से घूमने वाली वस्तुओं की गति ज्ञात करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। स्टीरियोस्कोप द्विबिंब यानी टू डी चित्र लेने के लिए उपयोग में लिया जाता है। स्पेक्ट्रोस्कोप जो होता है स्पेक्ट्रम का विश्लेषण करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। ये तीनों भी आप लोगों को पता होना चाहिए। अगला प्रश्न है, अशुद्ध रक्त हृदय तक पहुंचता है। अशुद्ध रक्त को हृदय तक लेकर कौन आती है? अंगों से हृदय तक लेकर जो आती है वो है पश्च महाशिरा। पश्च महाशिरा ही अशुद्ध रक्त को अंगों से हृदय तक पहुंचाती है। पल्मोनरी शिरा नहीं हो सकता आंसर। पल्मोनरी धमनी जो है वो दायां निलय से फेफड़ों में रक्त लेकर जाती है। तो ऑप्शन तीन आपका यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोग प्रतिकारक होते हैं, यानी जो आपको रोगों से बचाते हैं उनको क्या कहा जाएगा? ये भी मैंने आपको पढ़ाया था। प्रतिरक्षी जो होते हैं वो आपको रोगों से बचाते हैं और प्रतिरक्षी पांच प्रकार के होते हैं, I G A, I G D, I G M, I G E और आई जी जी। तो इन्हें ग्लोब्यूलिन्स भी कहा जाता है। तो इस वजह से रोग प्रतिकारक जो होंगे ग्लोब्यूलिन्स होते हैं। अगला क्वेश्चन है, रुधिर लसिका इनमें देखी जाती है, यानी लिम्फ द्रव जो होता है वो आपके खुले परिसंचरण तंत्र में पाया जाता है और खुला परिसंचरण तंत्र जो ज़्यादातर मिलता है कीट वर्ग में मिलता है और कीट वर्ग को हम ऑर्थोपोडा वर्ग भी कहते हैं। ऑर्थोपोडा को कीट वर्ग भी कहा जाता है और इनमें हीमोलिम्फ पाई जाती है। बीटा लिम्फो बीटा लिम्फोसाइट द्वारा होने वाली प्रतिरक्षा को क्या कहते हैं? बीटा लिम्फोसाइट द्वारा होने वाली प्रतिरक्षा को क्या कहा जाता है? लिम्फोसाइट जो होती है वो आपके एंटीबॉडी यानी प्रतिरक्षियों का निर्माण करती है और ये तरल रूप में प्रतिरक्षियों का निर्माण करती है। इस कारण से बीटा लिम्फोसाइट जो होती है उनके द्वारा होने वाली प्रतिरक्षा को तरल प्रतिरक्षा कहा जाता है।
केंचुए की पृष्ठीय रुधिर वाहिका में रक्त का प्रवाह किस ओर होता है? हमारी जो पृष्ठीय रुधिर वाहिका यानी शिरा जो होती है उसमें रक्त का प्रवाह जो होता है पश्चगामी होता है, यानी वापस हृदय की ओर रक्त जा रहा होता है। जबकि केचुआ जो होता है उसकी पृष्ठीय रुधिर वाहिका में अग्रगामी रक्त का प्रवाह पाया जाता है, यानी अंगों की ओर उसमें रक्त का प्रवाह होता है। तो आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, केंचुए की पृष्ठीय रुधिर वाहिका में अग्रगामी रक्त का प्रवाह होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी शिरा फेफड़े से हृदय में रक्त लाती है? बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, अगर आपको परिसंचरण तंत्र का डायग्राम अच्छे से आता है तो आंसर हो जाएगा पल्मोनरी शिरा, यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त के किन कणों में रोग प्रतिरोधक क्षमता पाई जाती है? ये सब आप लोग जानते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी एंटीबॉडी जो निर्माण करती है, लिम्फोसाइट रोग प्रतिरोधक क्षमता का निर्माण करती है। तो इन तीनों ही ऑप्शन, ये जो तीनों हैं डब्ल्यूबीसी के प्रकार हैं, लेकिन यहाँ पर जो सबसे सही जो आंसर हो सकता है वो लिम्फोसाइट आप लोग लगाएंगे। लिम्फोसाइट रोग प्रतिरोधक क्षमता के लिए जिम्मेदार होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन लेकर जाता है और आरबीसी में हीमोग्लोबिन मिलता है, तो सर्वाधिक मात्रा में जो तत्व मिलेगा ऑक्सीजन हो जाएगा। प्लाज्मा में कितने प्रतिशत पानी होता है? आंसर हो जाएगा 92 परसेंट। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। प्लाज्मा में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? सर्वाधिक मात्रा में जो प्रोटीन मिलेगा एल्ब्यूमिन मिलेगा दोस्तों। ये तीनों भी प्लाज्मा में मिलते हैं, लेकिन सर्वाधिक मात्रा में एल्ब्यूमिन मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रतिदिन सामान्यतः हमारे हृदय के कपाट यानी कि वाल्व लगभग कितनी बार खुलते हैं और कितनी बार बंद होते हैं? तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि हमारा हृदय जो है एक मिनट में लगभग बहत्तर बार धड़कता है। एक मिनट में बहत्तर बार यानी एक घंटे में बहत्तर इंटू साठ बार धड़केगा और चौबीस घंटे में बहत्तर इंटू साठ इंटू चौबीस बार धड़केगा। इन तीनों को जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके लगभग एक लाख के आसपास संख्या आएगी, यानी कि हृदय एक लाख बार एक दिन में धड़कता है तो हृदय के वॉल्व भी जो होंगे वो एक लाख बार खुलेंगे और बंद हो जाएंगे, यानी आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, एक लाख।
पेसमेकर हृदय के कौन से भाग में पाया जाता है, ये मैंने आपको थियरी पार्ट में बताया था कि पेसमेकर जो है वो दायां आलिंद में पाया जाता है। थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक हो गया, दायां आलिंद में जो होता है वो पेसमेकर पाया जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो ये था दोस्तों आज का हमारा वीडियो mock test परिसंचरण तंत्र पर आधारित। आगे भी इसी तरह हम आपके लिए वीडियोस लेकर आते रहेंगे, पहले थ्योरी और फिर उसके बाद हम उसके mock test आपको अवेलेबल कराएंगे। हर एक वीडियो की आप तक जानकारी पहुंचे, आपको वीडियो का पता लगे, इसके लिए आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।